हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज की क्लास में हम बात करने जा रहे हैं हिंदी भाषा के बारे में। आपका 29 अप्रैल को पेपर हुआ, उस पेपर के हिंदी सेक्शन जो है आपका हिंदी भाषा का, यहाँ मैं पूरा पेपर सोल्यूशन बताऊंगा। तो बेटा आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने कितना सही किया, कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताना कि पे-, 29 अप्रैल का जो आपका पेपर हुआ था उसमें आपने कितना सही किया है, ठीक है। तो यहाँ 29 अप्रैल का पेपर है हिंदी भाषा का, तो उसी के बारे में डिस्कशन करते हैं। चलो पहले पैसेज है, पैसेज को देखना। ये तो आपका इंस्ट्रक्शन जो दिया रहता है, इंस्ट्रक्शन है कि पांच प्रश्न है, पांच प्रश्न के उत्तर दिए गए हैं, ऐसे करके आपका इंस्ट्रक्शन है। बेटा यहाँ आपका गद्यांश है, गद्यांश को मैं जल्दी पढ़ता हूँ और उसके बाद उत्तर देता हूँ। ज्वालामुखी जलता हुआ, हाँ, ज्वालामुखी जलता हुआ पर्वत है जिसमें पृथ्वी, अ, पृथ्वी, जिसमें पृथ्वी में गहराई तक जाने वाला एक बड़ा छिद्र होता है, ठीक है। इसके खुले हुए मुंह को ज्वालामुखी का मुख विवर कह-, कहा जाता है। कभी-कभी कोई भी ज्वालामुखी शताब्दियों तक शांत रहकर अचानक सक्रिय हो जाता है। इसे ज्वालामुखी का विस्फोट कहा जाता है और राख, धूल, गैस तथा भाप के बड़े बादल बड़ी आवाज सहित ज्वालामुखी के मुख विवर से उठते हैं, ठीक है। यह है। कुछ समय के बाद गर्म पिघली हुई चट्टान, जिसे लावा कहा जाता है, पहाड़ से नीचे बहने लगती है। यह अनेक दिनों या सप्ताहों तक जारी रह सकता है। फिर ज्वालामुखी दोबारा सो जाता है या अनेक वर्षों तक सुप्तावस्था में रहता है। बहुत से ज्वालामुखी समुद्र के निकट पाए जाते हैं जो द्वीपों का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। ज्वालामुखी के बारे में है कि ज्वालामुखी कभी सक्रिय रहेगा कभी निष्क्रिय रहेगा, उसके बारे में बताया गया है। उसमें क्या-क्या निकलता है, धूल, राख, धूल, गैस निकलता और भाप, बड़े बादल, अ, भाप के बड़े बादल बड़ी आवाज सहित ज्वालामुखी के निकलते हैं, ऐसे करके ज्वालामुखी के बारे में बताया गया, ठीक है। अब गद्यांश पढ़ना, अब आपका प्रश्न पढ़ना बेटा, ज्वालामुखी के बारे में क्या बात सही नहीं है, ठीक है। यह बड़ी जंगली आग सा होता है। दूसरा है यह राख, धूल और लावा फेंकता है, लावा फेंकता है तो सही है। यह अधिकांश समुद्र के निकट होता है, निकट जा, अ, पाया जाता है, ठीक है। इसमें पृथ्वी तक नीचे बड़ा गहरा छिद्र होता है। बेटा ये तीनों सही है, निकट पाया जाता है, गहरा छिद्र होता है। पहला जो है आपका यहाँ पहला ए जो है, ए उत्तर आपका गलत है बेटा, हाँ ये सही नहीं है, तो उत्तर ए होगा आपका। क्या होगा उत्तर? उत्तर ए होगा। अगला प्रश्न है, जब किसी ज्वालामुखी का विस्फोट होता है तो उसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है। विस्फोट होगा मतलब क्या है कि ज्वालामुखी जब शांत अवस्था में रहेगा तो निष्क्रिय रहता है, ठीक है, शांत, लेकिन विस्फोट होगा तो सक्रिय हो जाता है। उस, वो सक्रिय होगा तो उसमें से आग निकलेगा बेटा, आग के साथ क्या होगा, लावा निकलता है, लावा के साथ धूल निकलेगा, गैस निकलेगा, ऐसे करके वो होता है, ठीक है ना, जहां भी ज्वालामुखी होगा तो इसे क्या कहेंगे, सक्रिय कहते हैं बेटा, इसे सक्रिय ज्वालामुखी होता है। सुप्त सोया हुआ, मौन नहीं, तीनों नहीं, सोया हुआ भी नहीं होगा, मौन भी नहीं होगा। सुप्त मतलब बेटा यहाँ दिया था, देखना आप पढ़ना पैसेज में क्या कहा था, या अनेक वर्षों तक सुप्तावस्था में रहता है। सुप्तावस्था मतलब शांत एकदम, मतलब वो सक्रिय नहीं रहेगा, उसमें से कुछ नहीं होगा, उसमें कोई भी मतलब आवाज भी नहीं होगी, नहीं वहां कहीं लावा निकलेगा, कुछ कोई उसमें क्रिया नहीं होगी, तो सुप्तावस्था होगा। ठीक है, तो आपका उत्तर क्या है यहाँ? उत्तर है आपका सक्रिय। क्या है? सक्रिय। ठीक है, दिख रहा है ना, सक्रिय है। अगला है पहाड़ से नीचे बहने वाली लावा अवस्था में होती है। ठोस, ठोस होगी तो बेटा बहेगी कैसे? कोई चीज बहती है तो वो ठोस होगी तो बहेगी कैसे? बहेगी नहीं। उसके बाद द्रव, द्रव, वाष्प, वाष्प भी नहीं होगा, गैस भी नहीं होगा। वाष्प और गैस लावा नहीं होता बेटा, ठीक है। वो क्या होगा, नीचे बहेगा, वाष्प होगा तो उड़ जाएगा ना, या गैस होगा तो उड़ जाएगा, बहेगा कैसे? और ठोस होगा तो बहेगा नहीं। तो यहाँ आसान से दिख रहा था बेटा, द्रव होगा। ठीक है, किसमें बहती है? द्रव अवस्था में होती है। ठीक है, द्रव अवस्था में। अगला है शांत का यहाँ विलोम है। बेटा शांत का मतलब क्या है? एकदम शांत अवस्था में रहती है, वरना निष्क्रिय रहती है। और इसका विलोम निश्चल नहीं, स्थिर नहीं, सुंदर नहीं, क्या होगा? सक्रिय। शांत का सक्रिय, ठीक है, शांत का विलोम सक्रिय, ठीक है, ये हो जाएगा। सक्रिय का मतलब क्या है बेटा? शांत रहती है मतलब वहां कोई हलचल नहीं होगी, उसमें से ना लावा निकलेगा, नहीं गैस निकलेगा, नहीं राख निकलेगा, नहीं धूल, कुछ भी नहीं निकलता। और जब सक्रिय होता है तो उसमें से निकलता है। तो शांत का विलोम यहाँ हो जाएगा सक्रिय। ठीक है, आगे चलें। अगला है बच्चों, अनुच्छेद में प्रयुक्त सहित का अर्थ है। सहित का अर्थ देखना बेटा, जब भी ऐसे पूछा अनुच्छेद में प्रयुक्त सहित का अर्थ है तो आप क्या करो, आप गद्यांश आप पढ़ो अच्छे से। ठीक है, क्या दिया है? ज्वालामुखी का विस्फोट कहा जाता है और राग कभी कभी ज्वालामुखी शताब्दी तो शांत रहकर अचानक सक्रिय हो जाता है। देखो शांत रहकर सक्रिय हो जाता है, शांत का विलोम हो गया सक्रिय। ठीक है, इसके ज्वालामुखी का विस्फोट कहा जाता है और राख, धूल, गैस तथा भाप के बड़े बादल बड़ी आवाज सहित ज्वालामुखी के मुख से उठते हैं। सहित मतलब बड़ी आवाज, क्या? राख, धूल, गैस तथा भाप के बड़े बादल बड़ी आवाज सहित, तो आवाज सहित मतलब आवाज के साथ, सहित मतलब साथ। ठीक है, तो यहां आ जाएगा आपका सहित मतलब के साथ, के पीछे साथ। ठीक है, अगला है बेटा, अब अगला पैसेज है गद्यांश टू, इसको पढ़ना। यहाँ एक तरह का एक ही एक ही तरह का काम करते करते हम कभी कभी ऊब जाते हैं, इससे हमारी कार्यक्षमता कम हो जाती है। इसलिए हमें मनोरंजन द्वारा स्वयं को तरोताजा करना चाहिए। इससे हम अपना काम उसी क्षमता और उत्साह से पुनः आरंभ कर सकते हैं। तनाव या चिंता हमारे स्वास्थ्य के शत्रु हैं। हंसना अवांछित तनाव या चिंता को दूर करने की सबसे अच्छी दवा है। हम अपने तनाव को कम करने के लिए पार्कों, संग्रहालयों, अभयारण्यों आदि में ज-, भी जा सकते हैं। शारीरिक व्यायाम करना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि खेल खेलना, ठीक है ना। शारीरिक व्यायाम के बारे में और किसके बारे में बताया गया है बेटा, हमें स्वास्थ्य के बारे में बताया गया। तो आपसे पूछा गया हम तरह तरह के काम करके उब जाते नहीं बेटा, हम भिन्न भिन्न काम करेंगे तो उबेंगे कैसे, नहीं उबेंगे। हम पृथक काम, पृथक मतलब अलग नहीं, अलग, तीनों का मतलब सेम हो जाएगा बेटा। यहाँ समान समान तरह के काम करके हम बोर हो जाते हैं या उब जाते हैं, ठीक है। कभी भी देखना आप, ऐसा होगा कि आपको मैं बोलूँगा यही काम रोज करो, यही काम आप कर रहे हो तो आप उब जाओगे। अलग तरह का कल दूसरा तरह का काम मिला, परसों तीसरा तरह का काम मिला तो आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। यहाँ बेटा कुछ मनोरंजन करने के बाद हम अपना काम क्या कर सकते हैं, पुनः आरंभ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ दिया हुआ है, गद्यांश में दिया हुआ, देखना कहाँ है, हाँ, इससे हम अपना काम उसी क्षमता और उत्साह से पुनः आरंभ कर सकते हैं। क्या देखना, इसलिए हमें मनोरंजन द्वारा स्वयं को तरोताजा करना चाहिए। इससे हम अपनी काम को उसी क्षमता और उत्साह से पुनः आरंभ कर सकते हैं। पुनः आरंभ आएगा बेटा, क्या आएगा, पुनः आरंभ। अगला है, हंसने से हमें केवल अनु-, अनुवांशिक बीमारियां दूर करने में मदद मिलती है, अवांछित तनाव, यही सही है, केवल अप्रत्याशित समस्याएं या विषाणुजनित बीमारियां। तो अवांछित तनाव जो है बेटा, अवांछित तनाव हमें दूर करने में मदद मिलती है। आप गद्यांश में देखो फिर से क्या है, शारीरिक व्यायाम, हम्म, हम अपने तनाव को कम करने के लिए पार्कों, संग्रहालय, अभ्यारण्य, यहाँ होगा हंसने का। हंसना देख लो बेटा, यहाँ इसको सबको हटाता हूँ, देखो ध्यान से। हंसना, हंसना अवांछित तनाव या चिंता को दूर करने का सबसे अच्छी दवा है, दूर करने की सबसे अच्छी दवा है, देख रहे हो। तो यहाँ हो जाएगा हंसना, हंसना लगा दो, अवांछित तनाव, ठीक है, अवांछित तनाव लगा दो, इनको हटा दो, ये दोनों, ये तीनों नहीं होंगे। अगला है बेटा पुनः आरंभ का अर्थ है फिर से शुरू करना। और क्या, पुनः आरंभ का अर्थ क्या है, फिर से शुरू करना, समाप्त करना, वापस कर लेना नहीं, रोक देना नहीं, फिर से शुरू करना। और यह क्षमता का विपरीत है बेटा, क्षमता किसी कार्य को करने की क्षमता है आपके अंदर, ठीक है, क्षमता। तो क्षमता का विपरीत, विपरीतार्थक शब्द है धारादार। नहीं बेटा, धारादार कोई चीज नुकीली होती है, धारादार जैसे काटते हैं ना, तो काटने में जो चीज कट जाती है नहीं कहते ये धारादार है, बहुत तेज काटती है, समझ रहे हो, बहुत ज्यादा धारादार है, वो नहीं। प्रभावकारिता नहीं बेटा, प्रभावकारिता नहीं।
क्षमता का प्रभावकारिता क्या होगा? प्रभावकारिता मैंने प्रभाव करने से संबंधित है तो कहाँ होगा? क्षमता मतलब आपकी कार्य करने की क्षमता, क्षमता आपके अंदर है कि नहीं। अक्षमता इस पे सोच सकते हैं। भावपूर्णता नहीं बेटा, भावपूर्णता भी नहीं होगा, दोनों नहीं होगा। हाँ, आपका क्या होगा? आपका उत्तर हो जाएगा अक्षमता, क्षमता का अक्षमता। ठीक है, अगला गद्यांश है बेटा, इसको पढ़ो। किसी व्यक्ति का आकलन हम केवल उसकी बाहरी दिखावट से नहीं कर सकते। बाहरी रूप रंग प्रायः धोखा देते हैं। एक बार देख लेने पर किसी व्यक्ति के सद्गुण या विशेषताएं जानना कठिन होता है। कभी-कभी हम किसी व्यक्ति की ओर उसके बाहरी रूप रंग से आकर्षित हो जाते हैं, किंतु बाद में हम अनुभव करते हैं कि हमने उसे गलत समझा। बाहर से अनेक चीजें आकर्षक लगती हैं, परंतु प्रायः चीजें वैसी नहीं होती जैसी दिखाई देती हैं। हमें किसी व्यक्ति या चीज के वास्तविक स्वभाव को जानना चाहिए। ठीक है ना, हमें किसी व्यक्ति या चीज के वास्तविक स्वभाव को जानना चाहिए। ये आपका गद्यांश खत्म हो गया। अब बेटा प्रश्न पढ़ो जल्दी से, प्रश्न पढ़ के हम उत्तर देते हैं। ठीक है, प्रश्न देखना क्या है। बाहरी रूप रंग का प्रभाव, बाहरी रूप रंग प्रायः क्या करते हैं? धोखा देते हैं, सबल होते हैं, स्पष्ट होते हैं। नहीं बेटा, बाहरी जो आपका रूप रंग है, लोग होता है ना कि अपने आप को दिखाते हैं कि हम ऐसे हैं, लेकिन होते नहीं है। बाहरी जो रूप रंग है, जो दिखावा होता है उनका, वो प्रायः कैसा होता है बेटा? वो प्रायः धोखा देते हैं। ठीक है, प्रायः धोखा देते हैं। अगला है, एक ही नजर में क्या जानना कठिन होता है। बेटा सब पैराग्राफ में बहुत अच्छे से दिया हुआ है। देखो, किसी व्यक्ति का आकलन करना उसकी बाहरी दिखावट से नहीं कर सकते, बाहरी रूप रंग प्रायः धोखा देते हैं। यहां पहला उत्तर हो गया। ठीक है, एक बार देख लेने पर किसी व्यक्ति का के सद्गुण या विशेषताएं जानना कठिन होता है। देखो बेटा दूसरा यहां हो गया, सद्गुण या विशेषताएं, दूसरा हो गया। उत्तर दो जल्दी से, क्या होगा? किसी के सद्गुण, किसी का नाम, किसी का पता, किसी का आकं, किसी की आकांक्षा नहीं बेटा, सद्गुण होगा। ठीक है, अगला है आपका, अधिकतर हम किस व्यक्ति के आकर्ष आकृष्ट हो जाते हैं कि हाँ, अधिकतर हम किसी व्यक्ति के, तो बेटा या ये भी देखना पैसेज में आपके दिया होगा। कभी-कभी हम किसी व्यक्ति के उसके बाहरी रूप रंग से आकर्षित हो जाते हैं, किंतु बाद में हम अनुभव करते हैं। देखो बाहरी रूप रंग से, किंतु हम बाद में अनुभव करते हैं कि हमने उसे गलत समझा। बाहर से अनेक चीजें आकर्षक लगती हैं, परंतु प्रायः चीजें वैसी नहीं होती हैं जैसे दिखाई देती हैं। तो ये हो जाएगा बाहरी रूप रंग से बेटा, बाहरी रूप रंग। अधिकतर हम किसी व्यक्ति के आकर्षित हो जाते हैं किससे? बाहरी रूप रंग से आकर्षित हो जाते हैं। ठीक है, बाहरी रूप रंग से आकर्षित हो जाते हैं।
अगला है आकर्षक का पर्यायवाची नहीं है। तो बेटा आकर्षक मतलब क्या होगा? सुंदर होगा। आकर्षक मतलब वो चीज सुंदर है तभी ना आकर्षक है। दर्शनीय होगा, देखने में अच्छा, दर्शनीय मतलब देखने लायक होता है, कुछ दर्शनीय है, देखने लायक है। प्रिय है बेटा, वो भी आकर्षक हो। जो चीज देखो, जो चीज को आप प्रिय मानते हो, जो चीज देखने में कहते हो कि ये मेरा फेवरेट है, ये, ये मेरा प्रिय है, तो उस चीज की तरफ आप अपने आप आकर्षित हो जाओगे, आकर्षक लगेगी आपको। दूसरा अगला है ये है असुंदर, सुंदर का विपरीत असुंदर। असुंदर जो है ये पर्यायवाची नहीं है, असुंदर, ठीक है। तो उत्तर आप क्या कहोगे? डी, ठीक है बेटा, डी पर्यायवाची नहीं है। पर्यायवाची सोच के आप सुंदर ना मार देना, ठीक है, नहीं सोचोगे पर्यायवाची पूछा है, पर्यायवाची नहीं है पूछा है, तो क्या होगा? असुंदर। अगला है बच्चों वास्तविक शब्द है। वास्तविक शब्द कैसा है बेटा? वास्तविक शब्द है आपका, जब भी ऐसा आए तो आप पहले पैसेज में जाओ, पैसेज में जाके पढ़ो वास्तविक शब्द है क्या आखिर में। आपको मैं ग्रामर में ऐसे ही बताया था ना कि जब भी ग्रामर करना है तो आप पढ़ना पहले, जो शब्द पूछा होगा, शब्द भेद पूछा होगा तो उसको पढ़ना। हाँ यहाँ है देखो, हमें किसी व्यक्ति या चीज के वास्तविक स्वभाव को जानना चाहिए। वास्तविक स्वभाव, स्वभाव क्या है बेटा? नाम है, नाम की विशेषता बताया है, ठीक है। वास्तविक शब्द किसके पहले आया है? स्वभाव के। देखना, स्वभाव, स्वभाव के पहले आया है वास्तविक। तो स्वभाव के बारे में बता रहा है, वास्तविक स्वभाव होता है और एक कपटी स्वभाव होगा या एक छिपा हुआ स्वभाव होगा, तो स्वभाव के बारे में बताने वाले शब्द है। स्वभाव कैसा है? स्वभाव आपका स्वभाव क्या होगा बेटा? संज्ञा होगा, सर्वनाम याद आ रहा था। स्वभाव क्या होगा? संज्ञा होगा। तो संज्ञा के बारे में बताने वाले शब्द को क्या बोलेंगे बेटा हम? विशेषण बोलेंगे। क्या बोलेंगे? विशेषण, ठीक है। उत्तर हो जाएगा आपका सी, विशेषण, ठीक है। अगला है बेटा गद्यांश चार पढ़ो और उसका उत्तर दो। गद्यांश चार, लाल बहादुर शास्त्री के लाल बहादुर शास्त्री भारत के द्वितीय प्रधानमंत्री थे। उन्होंने उन्हें भारत के श्रेष्ठ नेताओं में गिना जाता था, श्रेष्ठ राजनेताओं में गिना जाता था है। लेकिन उनके आरंभिक आरंभिक जीवन के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। उन्होंने अपनी पढ़ाई पूर्ण पूर्ण करने के लिए अपने जीवन में अनेक बाधाओं के विरुद्ध संघर्ष किया। उसके बाद अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने कोई नौकरी नहीं की। वे स्वाधीनता आंदोलन से जुड़ना चाहते थे। शीघ्र ही वे एक जन नेता बन गए। क्या बन गए? जन नेता। उन्नीस में भारत के प्रधानमंत्री बने। कब बने? उन्नीस में। वे बहुत मेहनती व्यक्ति थे और प्रतिदिन कम से कम 18 घंटे काम करते थे। कितना बेटा? 18 घंटे ये काम करते थे। तो आपसे फिर प्रश्न पूछेगा, लाल बहादुर शास्त्री भारत के क्या थे? प्रधानमंत्री थे। कब थे? द्वितीय प्रधानमंत्री। देख लेना, गद्यांश को पढ़ के देख लेना, द्वितीय प्रधान, एकदम आसान सा क्वेश्चन है बेटा, लल्लू क्वेश्चन है एकदम, ठीक है। अगला है।
उन्होंने अपने जीवन में अनेक बाधाओं के विरुद्ध, यहाँ दिया हुआ है बेटा, ये सब पैसेज में दिया हुआ है, जो पैसेज में दिया है उसको तो नहीं गलती करना है आपको, ठीक है। उन्होंने अपने जीवन में, देखना बेटा, उन्होंने अपने जीवन में अनेक बाधाओं के विरुद्ध संघर्ष किया। विरुद्ध यहाँ है बेटा, देखो बाधाओं के विरुद्ध संघर्ष किया, तो आप उत्तर दोगे उन्होंने अपने जीवन में क्या के विरुद्ध, हो गया होगा ना बेटा। उसके बाद वह एक जननेता बन गए ना बेटा, देखना ये भी दिया हुआ है आपको, कहाँ दिया हुआ है, शीघ्र ही वह एक जननेता बन गए। देखो शीघ्र ही वे एक जननेता बन गए, यहां देखो ये हो जाएगा जननेता, ठीक है। इसका उत्तर दो, शीघ्र ही वे, हाँ शीघ्र ही वे भीड़ ने, के नेता बन गए, व्यक्ति के नेता बन गए, कुछ व्यक्ति के नेता नहीं, जन नेता बन गए, लोगों के नेता बन गए, ठीक है। अगला है बेटा बन गए क्रिया का काल है। काल बेटा यहां पूछा है, देखना आप, लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में बताया जा रहा है, लाल बहादुर शास्त्री थे, उन्होंने भारत के गिना जाता, लेकिन आरंभ जाता, उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरा करने के लिए दुख किया। बेटा जो भी बातें हैं, ज्यादातर बातें उन्होंने उनकी पास्ट के बारे में बता रहा है, उनके भूतकाल के बारे में बता रहा है। और देखना यहाँ क्या कहा है, जल शीघ्र ही वे एक जननेता बन गए। बन गए मतलब ये बेटा पहले की बात है, बन गए उस समय में बन गए थे, अभी नहीं बन गए हैं। आप अभी कहोगे कि हाँ आपके, आपसे मैं पूछूं कि हाँ कौन नेता बने, तो आप कहोगे कि मोदी जी एक प्रधानमंत्री बन गए, तो अभी बने हैं, अभी बने हैं, अभी की बात हो रही है। अब उनके बारे में बात हो रही है आपके भूतकाल के बारे में, तो भूतकाल के बारे में बात होगी तो बेटा क्या होगा, बन गए, कौन सा काल दिखाएगा, बन गए बेटा आपको भूतकाल दिखाएगा। क्या दिखाएगा, भूतकाल। बेटा अगर आप कोर्स लिए होगे तो आपको खुद मालूम होगा कि कोर्स में हम लोगों ने कितना डिटेल में पढ़ाया है आपको अच्छे से कि काल क्या है। हम लोग जान रहे थे ऐसे प्रश्न आएंगे, व्याकरण से प्रश्न आएंगे, क्रिया पढ़ाया गया, क्रिया विशेषण पढ़ाया गया, विशेषण पढ़ाया गया, बेटा आपको हर चीज़ पढ़ाया गया, इसीलिए ताकि आपको व्याकरण से जो प्रश्न आए वो छूटे ना। देखो आ गया बेटा, ऐसे प्रश्न आए हैं जो आपको परेशान कर देंगे, ठीक है, इनमें नंबर आपके कटेंगे। पूरा करना का पर्यायवाची है, पूरा करना बेटा, कोई चीज़ पूरा करना, आरंभ करना नहीं, जारी रखना नहीं, संपन्न करना, हाँ कोई चीज़ संपन्न करना, खत्म करना, ठीक है। खुलना नहीं बेटा, खुलना भी नहीं होगा, कोई चीज़ खुलना, आरंभ करना, पूरा करना, मैं पूरा कर लिया, मैं आरंभ कर लिया, आरंभ करना मतलब स्टार्ट करना ना, अभी शुरू किए हो तुम, आरंभ करना मतलब शुरू करना। यहाँ जारी रखना मतलब अभी उसको जारी रख रहे हो, अभी खत्म नहीं हो रहा है, अभी जारी रख रहे हो, अभी चलेगा वो, कुछ टाइम तक चलेगा। तीसरा है बेटा संपन्न करना, मतलब संपन्न हो गया, ये काम हमने संपन्न कर लिया, खत्म हो गया, पूरा हो गया, ठीक है। और खुलना, खुलना नहीं बेटा, संपन्न करना होगा, ठीक है। तो बेटा यहाँ आपके प्रश्न खत्म हो जा रहे हैं। बेटा आपको क्या करना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि हाँ आपने कितना किया, कितना आपका सही हुआ, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना बेटा, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है बेटा।